नमस्कार भैया, आज का वीडियो DIY और बाय, यानी कि हम DIY करें या खरीदें। तो भैया सीन यहां पर यह हुआ कि मैं आप लोग को बताता हूं। यहां पर हमारे साथ आज हैं प्रमोद भोर जी। सर पहले तो आपको बेस्ट विशेस, आपने एक सही निर्णय लिया है। मैं भी आपका फैन हूं और मैं भी ऐसे ही क्लियर साउंड सिस्टम की तलाश में था। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं और आप आ, मेरे <laughs> काम के फैन हैं। मैं DIY तो नहीं कर सकता लेकिन परचेज कर सकता हूं। वो भी ऑप्शन हमारे लिए तैयार रखो जो जो लोग DIY नहीं कर सकते। तो ये प्रश्न जो है, सिमिलर क्वेश्चन बहुत सारे लोगों ने इस बीच में पूछा है। बहुत सारे लोग हैं जो DIY खुद से नहीं करना चाहते या वो खुद से नहीं कर सकते किसी कारणवश, तो उन लोगों के लिए क्या ऑप्शन है? क्या वो इस जो टावर बनने वाला है उससे जो क्लियर साउंड आने वाली है और जो भी जिस तरीके का भी आउटपुट निकलने वाला है अच्छा ही होगा, <laughs> क्या वो उन लोगों के लिए नहीं है? क्वेश्चन में बहुत बड़ा दम है। लेकिन मैं ना यहां पर इस चीज, इस प्रश्न के पीछे ना बहुत सारी एक दुनिया छुपी हुई है जो कि हर आम आदमी उस चीज़ को नहीं जानता है। मैं भी नहीं जानता था, बहुत रिसर्च करने के बाद, बहुत समझने के बाद जब इस तरीके की बातें आनी चालू हो चुकी हैं कि भाई हमें भी परचेस करना है, हम DIY नहीं करना चाहते लेकिन हमको वही tower speaker चाहिए। इसके पीछे मैं आप लोगों को कुछ चीज़ों के बारे में बहुत डिटेल में जानकारी दूंगा आज, जहां पर कि हमको एक बहुत अच्छा आइडिया लग जाएगा कि ओवरऑल चीज़ें होती कैसी हैं, किस तरह से मार्केट में चीज़ें आती हैं और किस तरह से लोग उन्हें परचेस करते हैं, वो क्या कॉस्टिंग उनकी होती है और कैसे वो क्या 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 जो भी होगा वो सब मैं बताता हूँ एक एक करके। मैंने कुछ पॉइंटर्स लिखे हैं। तो जैसा कि DIY जो होता है वो एक काफ़ी सस्ता ऑप्शन पड़ता है। अब उसके पीछे रीज़न क्या होता है कि जैसे कि अब DIY करने जा रहे हैं तो वहाँ पर आ, कोई फैक्ट्री तो है नहीं, हम अपना समझ लीजिए कि घर है तो बिजली जो घर में चल रही है, पंखा हो, एसी हो, जो भी जहाँ पर भी आप बैठ के काम कर रहे होगे वो तो आप वैसे भी अपना रेगुलर बिल देते ही होगे, बिजली का जो भी देते होगे। तो मान लो कि हम मान चलते हैं कि आठ पाँच सात दिन किसी के लग रहे हैं एक प्रोजेक्ट को पूरा कंप्लीट करने के लिए, तो वो पाँच सात दिन का जो बिजली का खर्चा होगा वो आप खुद अफोर्ड कर रहे होगे, मतलब आप खुद ही उसको पे कर रहे होगे। तो बिजली कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं होती है जब एक प्रोजेक्ट तैयार हो रहा होता है। लेकिन जब आ, हम सपोज कि DIY tower है, उसको अगर हम बनाने जा रहे हैं बल्क में, मतलब हम रेडी कर रहे हैं प्रोडक्ट को कि आ, कुछ नहीं तो मान के चलता हूं कि एक हज़ार लोग उसको खरीदने का प्लान कर रहे हैं, तो एक हज़ार लोगों के लिए tower speaker बनाना एक बंदे का काम तो है नहीं। तो उसके लिए वहां पर बहुत कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि एक जगह, सबसे पहले तो अब मेरे पास तो जगह है नहीं, मगर आगे चलते हैं, इस टॉपिक पे बात करेंगे कि कैसे हम इस चीज़ को भी अचीव कर सकते हैं। ये कोई इतना भी मुश्किल काम नहीं है इस दुनिया में। देखो, सबसे पहली चीज़ तो ये कि कोई भी काम जिसको हम करने का निर्णय ले लेते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं बाधाएं तो आती ही हैं। अब उन बाधाओं को पार कैसे करना है, अपनी जो चीज़ का जो हमारा एम है, जो फोकस है, वो हमें अचीव करना है। तो अब यहां पर पहले तो मैं ये क्लियर कर देता हूं, यहां पर कोशिश मेरी यही रहेगी कि DIY तो करेंगे ही लोग, बाय का भी ऑप्शन मैं रखूंगा, ऐसा मैं सिर्फ अभी सोच रहा हूं, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ नहीं बोल सकता, मगर कोशिश जरूर रहेगी मेरी कि ये भी एक ऑप्शन दिया जा सके, जहां पर कि आज ये पहला वीडियो है इस टॉपिक के ऊपर। तो जैसे कि मैं DIY tower को बिल्ड करने के लिए अभी पूरी अपनी रिसर्च में लगा हुआ हूँ, सब चीज़ें कर रहा हूँ, वैसे ही पैरेलली अब मैं इसे भी शुरू करूँगा कि यहाँ पर हम चीज़ों को बेचेंगे कैसे, कि लोगों के घर तक पूरा फिनिश्ड प्रोडक्ट भी मिल सके उन्हें, उस बारे में भी सोचेंगे, समझेंगे, चीज़ें करेंगे। तो वहाँ पर अब जो बात मैं आपसे बताने जा रहा हूँ वो आप थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा। जगह चाहिए होगी, डेफिनेटली वहाँ पर बिजली का खर्चा फिर बढ़ जाएगा कि वहाँ पर क्या भाई मशीनें वो हमारे पास नहीं है, आउटसोर्स करनी पड़ सकती हैं। तो वुड कटिंग की मशीन जैसे हो गई, सपोज़ कि हज़ार पीस हमने बनाने, अब ये चीज़ जैसे अगर बनेगी तो उसकी कोई लिमिट तो होगी नहीं कि भाई हमने कोई ऐसा बना दिया है कि हमारे पास सिर्फ एक ही हज़ार पीस हम बनाने वाले हैं, सिर्फ इंडिया के एक हज़ार लोगों को वो मिलेगा। भाई अब अगर एक हज़ार एकवां व्यक्ति या एक हज़ार पाँच सौ, दो हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार सबको खरीदना है <laughs> तो, तो भैया तब क्या? तो कहने का मतलब ये है कि इस तरह से अगर हम चलने जाएंगे तो हमको एक तरीके से पूरी फैक्ट्री डालनी पड़ सकती है। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं इसमें कि अगर सपोज कि जैसे कि चलो फैक्ट्री नहीं डाल रहे, हम आउटसोर्स कर रहे हैं किसी को, तो हम किसी को एक ठेके पे जैसे बोलते हैं ना काम देना, उस तरीके से किसी को काम दे रहे हैं कि भाई आप हमारे लिए जब जब हम ऑर्डर दें तो आप हमको सौ पीस बना के दे दो, कभी हज़ार पीस बना के दे दो। तो चलो ये हमने आउटसोर्स कर लिया। अब उसका स्टॉक मेंटेन करने के लिए एक जगह चाहिए कम से कम। वो फैक्ट्री पे उनके पास तो और दुनिया भर के भी प्रोजेक्ट आते रहते होंगे कि भाई हमने जैसे ऑर्डर दिया ऐसे और लोगों ने भी ऑर्डर दिए होंगे, तो वहाँ तो वो स्टॉक मेंटेन नहीं कर सकते होंगे। तो वो तो ये बोलेंगे कि भाई हम पाँच दिन चार दिन से ज़्यादा हम आपका स्टॉक रखेंगे नहीं, आपको वो लेके जाना होगा। तो उसको कहीं तो हमें रखना होगा। तो मेरे घर में इतनी जगह तो है नहीं कि मैं सौ पाँच सौ <laughs> स्पीकर्स को जो है कि वो रख सकूं। उसके लिए एटलीस्ट कोई जगह लेनी पड़ेगी, वहाँ हमें खर्चा करना पड़ेगा। ये ध्यान रखिए कि मैं ये क्यों बता रहा हूँ, इसके पीछे पहले ही मैं बता देता हूँ कि रीज़न ये है कि चीज़ जो है, जो अगर DIY हम करके चलते तो सपोज़ कि वो एक्स अमाउंट की होती, चलो एक अंदाज़तन मैं बोल देता हूँ कि मान लेते हैं कि दस हज़ार रुपये की कोई चीज़ हम बना रहे हैं, तो अच्छा इससे ये आप बिल्कुल भी ये मत सोचिएगा कि दस हज़ार रुपये में टावर बन रहा है हमारा।
एक आइडिया दे रहा हूं कि कोई एक स्पीकर हम बना रहे हैं जो कि दस हज़ार रुपये का एक स्पीकर हमको बन के DIY में तैयार हो रहा है। तो अब जब हम उसको पूरा फिनिश करने जा रहे हैं तो वहां पर क्या होगा कि जैसे कि अगर मैं आप लोगों को बता देता कि भाई DIY का सामान यहाँ से मिल रहा है, वहाँ से ये ये ले लो, वो ले लो, वहाँ से ये ले लो, सब जगह से आप ले लिवा करके घर पे खुद बना लेते तो काम खत्म हो जाता। बट अब क्योंकि हमें बेचना है तो सारे ड्राइवर्स मैं खुद मंगाऊंगा, तो मेरे पास वो सब आएंगे। वो आने के बाद फिर उसमें अब खर्चा चालू होगा और पैसे लगने चालू होंगे, लेबर का पैसा देना पड़ेगा, जो कारपेंटर होगा, बढ़ई होगा, या चलो ठेके पे भी दिया है तो वहाँ पर भी हमें पर पीस का कुछ तो अमाउंट उनको भी देना पड़ेगा, तो वो बढ़ेगी उसकी कॉस्टिंग। उस तरह से अब वुड, कोई आम वुड तो लगेगी नहीं उसमें, अच्छी वुड लगेगी, तो सबके लिए इक्वल वुड, तो वहाँ पर उसमें भी खर्चा, मतलब एक तरीके से ये मान के चलिए आप कि हर चीज़ में खर्चा बढ़ता चला जाता है। तो जब वो प्रोडक्ट जो दस हज़ार का बन के आपको आपके घर पे मिल रहा था आपकी अपनी मेहनत के साथ, वहाँ पर अब जब वो मेहनत मैं किसी से करवा रहा हूं और जो मेरा उसमें होगा प्लस शिपिंग चार्जेस जो सबसे ज़्यादा महंगे पड़ सकते हैं, जगह जगह से पूरे इंडिया से लोग उसे परचेज करना चाहेंगे, तो वहाँ पर वो शिपिंग, फिर एक पोर्टल वेब पेज या कुछ तो कहीं पर तो वो हो कि जहाँ पर लोग उसको परचेज के लिए बटन दबाओ, भैया खरीदना है हमको, <laughs> तो वो सब का भी खर्चा होगा। तो वो सब खर्चा कहाँ जाएगा? मैं अपनी जेब से तो लगा नहीं सकता, या कोई भी बिजनेसमैन अपनी जेब से तो लगाएगा नहीं, क्योंकि भाई चीज़ हमें आप तक पहुंचानी है। तो जब चीज़ आप तक पहुंचानी है तो आपके लिए बना रहे हैं, तो उसमें से जो एक हिस्सा बनेगा, यानी कि अगर सपोज कि दस हज़ार का तो हम DIY करके ले रहे थे, लेकिन अब हमने जो इतना और एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट किया, तो वहां पर वो इन्वेस्टमेंट को अगर मैं डिवाइड करूं हज़ार पीस में, तो मान के चलते हैं कि और उसमें हमको दो हज़ार ढाई हज़ार रुपये का दस हज़ार के ऊपर, तो साढ़े बारह हज़ार रुपये के आसपास का एक अंदाज़ा बता रहा हूँ कि इससे ज़्यादा भी हो सकता है, इससे कम भी हो सकता है। मैंने कोई बिजनेस इस तरीके के किए नहीं है तो मुझे इतना डीप में आइडिया नहीं है, लेकिन डेफिनेटली वहाँ प्राइस बढ़ेगा। अगर मिनिमम से मिनिमम, मैं उस पर कोई प्रॉफिट मार्जिन की बात भी नहीं कर रहा कि भाई सारे ड्राइवर्स मंगाए थे तो दस हज़ार का बन रहा था, प्लस उसमें जो एक्स्ट्रा खर्चा किया हमने, जो लेबर वेबर जो लगाई और सब जो भी ठेका दिया, वो मिला करके ढाई हज़ार हो गया, तो साढ़े बारह हज़ार तो अभी यही हुआ है। प्रॉफिट क्या हुआ? इतना टाइम जो मैं लगा रहा हूँ, अगर मैं अपनी बात करूँ कि अगर मैं इस तरीके से अगर बिजनेस को स्टार्ट करने जा रहा हूँ, तो मेरे को भी तो अपने घर में दाल रोटी खानी है ना भैया, <laughs> तो सब कुछ छोड़ के मुझे ये काम करना पड़ेगा, तो वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो वहाँ पर अब इसी के भरोसे में रहूँ कि सब लोग ये स्पीकर खरीदेंगे और फिर मेरा जो है उसमें मैं अपना प्रॉफिट मार्जिन भी रखूँगा, तो वहाँ तक सोचने की बजाय कुछ और रास्ता निकालना की भी हमें सोचनी होगी, क्योंकि इस तरह से बिजनेस के बारे में सोचना और उसमें एकदम से घुस जाना इतना आसान नहीं होता है। इसके लिए बहुत टाइम लगता है और वो चीज़ें थोड़ी मुश्किल हैं। ऐसा नहीं है कि करा नहीं जा सकता, इस दुनिया में जो काम ऑलरेडी हो रहे हैं वो हम नहीं कर सकते, ऐसा नहीं है, हम कर सकते हैं, लेकिन आ, उसके लिए जो मैं मुश्किलें आ रही हैं उनके बारे में बात कर रहा हूँ कि ये ऐसे आसान नहीं हो पाएगा। अब और आगे बढ़ता हूँ इस चीज़ के ऊपर मैं। एक पॉइंट जो बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे आता है कि चलो ये सब मैंने बताया कि ये तो खर्चे की बात हो गई, उसमें मैंने अपना प्रॉफिट भी ऐड कर दिया। चलो मैं मान लेता हूँ कि मैंने सौ ही रुपये में प्रॉफिट रखता हूँ, ज़्यादा नहीं, ठीक है, चलो सौ रुपये महीने के एक हज़ार स्पीकर बिक गए तो मेरा घर का खर्चा चल गया भैया, हमने कर लिया <laughs> मोटा मोटा एक आइडियली, चलो हमने डाल दिया उसमें जो भी है। बट अब इसके बाद अब मार्केट में क्या होता है कि एक रिस्क फैक्टर होता है कि आप इतनी मेहनत करके कोई चीज़ बनाओ और उसको कोई भी आसानी से कॉपी कर ले, उसका रेप्लिका बनाना शुरू कर दे। और सपोज कि किसी के पास ऑलरेडी एक फैक्ट्री है, खुद की घर पे फैक्ट्री है, मतलब उनका ऑलरेडी काम चल रहा है, स्पीकर्स का कह लो या उसी से सिमिलर चीज़ों का कोई काम चल रहा है, और उनको वो पूरा का पूरा डिज़ाइन जो हमने बनाया सब चीज़ें की, क्योंकि हम तो उसको फ्री में दे रहे हैं, तो वो लोग ने क्या किया कि सपोज, मतलब एक आइडिया दे रहा हूं, ऐसा होगा ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन हमें सोच के चलना पड़ता है। तो ऐसा हो सकता है कि कोई उसको कॉपी ले ले। तो एक कॉपीराइट शब्द आप लोग ने बहुत यूट्यूब पे सुना होगा, लोग बाग बोलते हैं कि कॉपीराइटेड म्यूज़िक नहीं चला सकते क्योंकि वहाँ पर पैसा जो है वो हमको नहीं मिलेगा, वो जिसका गाना होगा उसके पास चला जाएगा, चीज़ें होती हैं। वैसे ही हमें फिर अपना एक रजिस्ट्रेशन, जैसे कि बोलते हैं ब्रांड रजिस्ट्रेशन होता है, हमको वहाँ तक जाना पड़ेगा, मतलब कि जिससे कि हमारा वो प्रोडक्ट रजिस्टर्ड हो कि उसकी कोई कॉपी नहीं कर सकता, उसका कोई डुप्लीकेट नहीं बना सकता। अगर बनाएगा तो फिर वहाँ पे लीगल एक्शंस लेने के जो चीज़ें होती हैं, जो होती रहती हैं, वो सब चीज़ों पे भी फिर ध्यान देना पड़ता है। तो मतलब उतना ज़्यादा डीपली जाकर के उसके बाद उसके ऊपर सोचना पड़ता है, क्योंकि क्या है कि हर चीज़ का जब पॉजिटिव साइड होता है ना तो उसका एक कहीं ना कहीं एक नेगेटिव साइड भी होता है। तो हमको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों को सोच के उसके बारे में पूरा फोकस लगा के, ध्यान लगा के हर चीज़ के प्लस और माइनस देखने पड़ते हैं, तब जा कर के हम उस चीज़ के बारे में कुछ फाइनल डिसीजन ले पाते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं आप लोग से बोल रहा हूँ कि कोई भी जो डिज़ाइन हम बनाएं उसका रजिस्ट्रेशन ऐसा होना चाहिए कि वो हम उसको पब्लिक में तो दे रहे हैं DIY के लिए, लेकिन कोई ब्रांड उसको एज ए सेल करने के लिए बिना हमारी परमिशन के, हमारा DIY tower की परमिशन के उसको वो अपने यहाँ पर बना नहीं सकता, सेल नहीं कर सकता। बेसिकली वो जैसे कि मैंने DIY का प्लान बना करके आप लोगों तक पहुंचा दिया, तो आप लोग ने तो घर पे बना के रखने के लिए वो प्लान है, उसका ये मतलब नहीं है कि वो प्लान उन मैन्युफैक्चरर्स को हम दे रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट कि भाई लो तुम भी बनाओ और तुम भी बेचो और तुम भी कमाओ, ऐसा हम नहीं कर रहे हैं। वो तो ऑलरेडी जो बना रहे हैं वो बना रहे हैं, क्योंकि ये प्रश्न भी यहाँ पर यूट्यूब पर तो किसी ने नहीं, लेकिन पीछे से काफ़ी लोगों ने जो मेरे से जुड़े हुए हैं और जो कि थोड़ा बिजनेसेस में, छोटे बिजनेसेस में स्पीकर से रिलेटेड हो गए, एम्पलीफायर से रिलेटेड हो गए, और भी बहुत सारे इस तरीके के सिमिलर लोग हैं, उन्होंने मुझे ये चीज़ के बारे में बोला है कि इस चीज़ के बारे में आप सोचिए कि इस तरह से अगर हम फ्री में सब कुछ पब्लिक कर देंगे तो वहाँ ये एक बहुत बड़ा इशू हो सकता है। तो उस चीज़ पर भी सोच विचार चल रहा है। कुछ पहचान के लोग हैं मेरे जो कि इस तरीके की चीज़ों को लीगल एक्शंस वो लोग लेते रहते हैं बड़ी बड़ी कंपनियों के, वो बस काफ़ी होता है ना अपने सर्कल में कुछ लोग होते हैं उस तरीके के, तो वो वकील वकील टाइप के लोग जो होते हैं उन लोगों से भी इस चीज़ के बारे में मैं सलाह लूँगा इन फ्यूचर अगर हम इस तरीके का कुछ प्लान करेंगे तो। तो ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है जिसके ऊपर हमें ध्यान देना होगा। अब आगे चलते हैं तो यहाँ पर एक चीज़ और हम कर सकते हैं कि या तो ऑलरेडी कोई रजिस्टर्ड ब्रांड हो जिसके साथ हम आ, बात करें कि हम लोग इस तरीके की चीज़ प्लान कर रहे हैं और आ, हमारे पास फैक्ट्री नहीं है, रिसोर्सेज नहीं है, तो हमारे लिए मुश्किल है, आप ऑलरेडी एक ब्रांड हो, तो अगर आप हमारा DIY tower को अपने ब्रांड के अंदर आ, सिर्फ जो पूरा कंप्लीट टावर है उसको आप सेल करो, और जो कमीशन जो मैंने आपसे बात की थी कि जो सौ रुपये में खुद अपने लिए लेने वाला था वो ढाई हज़ार मिलाने के बाद, तो वो ढाई हज़ार प्लस जो भी उनका उसमें प्रॉफिट रेशियो जो वो रखना चाहेंगे वो उस पर वो रखने के बाद वो सेल कर दें, हमारा DIY tower को बना बनाए को वो सेल कर दें अपने जो उनकी कंपनी है उसके अंदर। ये भी एक ऑप्शन हो सकता है, लेकिन ये इतना आसान नहीं है क्योंकि अगर कोई ऑलरेडी स्पीकर बना रहा है तो वो कहेगा कि क्या मैं बेवकूफ़ बैठा हूँ यहाँ पर कि जो मैं <laughs> स्पीकर जो खुद के बना रहा हूँ वो बेचने की बजाय मैं तुम्हारे स्पीकर बेचने लग जाऊँ। तो ये भी कोई आसान चीज़ नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इस पर हम बात नहीं कर सकते, सोच विचार नहीं कर सकते, प्लान कर सकते हैं। प्लान करने में कोई बुराई नहीं होती। पहले से ये डिसीजन ले लो कि नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा तो वो सही नहीं होता है। बात कर करी जा सकती है, देखते हैं इस, इस पर भी हम आगे थोड़ा सोचेंगे। अब इसके बाद एक और चीज़ निकल के आती है कि भैया आगे बढ़ते हैं कि मैं आप लोगों को ना, जैसे अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर कि हाईफाई एंट्री लेवल के स्पीकर्स के बारे में जानकारी दी थी, पैसिव स्पीकर्स भी उसमें कवर किए थे। वो सब क्या है, वो जो ब्रांड्स हैं वहां पर और हमारा जो टावर बनने वाला है उसके बीच में अगर मैं बात करूं, जहां अब हम बात कर रहे हैं इस तरीके की कि भाई हमको सेल भी करना होता है, तो वो कंपनीज का जो सिस्टम होता है, आपको पहले तो एक चीज़ ये पूरी ध्यान से वापस बोल रहा हूं समझनी होगी कि DIY की अपनी एक Limitations भी होती हैं कि हम उसमें एक पर्टिकुलर लेवल के बाद ऊपर नहीं जा सकते।
जो चीज़ें हमारे को मार्केट में अवेलेबल हैं हम उनसे जोड़ तोड़ करके कुछ चीज़ बना रहे हैं, आप समझ रहे हो। जो वो बनेगा वो अपने आप में होगा, क्लीन होगा, सब कुछ होगा, बढ़िया, लेकिन वो कब तक है? जब तक वो एक्स ब्रांड का ट्विटर हमने लिया, वो वाई ब्रांड का मिड रेंज हमने लिया, वो जेड ब्रांड का हमने वूफर लिया, तब तक वो हमारा टावर बनता रह सकता है। एक टाइम ऐसा आएगा कि उनमें से एक भी ड्राइवर अगर मिलना बंद हो गया तो कहानी खत्म। अब उसके लिए अगर हम ये सोचें कि भाई सवा पाँच इंच का तो हमने गोला कटवाई रखा है, तो चलो ये ड्राइवर यहां पर हम कोई दूसरा ड्राइवर लेके लगा देते हैं, बस वही तो नहीं करना है। क्यों? क्योंकि वहीं तो कहानी खत्म हो जाएगी कि वहां पर वो सब क्लीनलीनेस, वो क्वालिटी, वो क्रॉसओवर जो डिजाइन किया गया होगा वो सब तो उस ड्राइवर के लिए डिजाइन किया गया था, वो सब खत्म। तो DIY की ना एक लिमिटेशन है, अपनी खुद की एक लिमिटेशन है। कोशिश तो यही है कि ऐसे ड्राइवर्स मैं लूं जो कि अगले 10 साल तक हमें ईजिली अवेलेबल रहें और हमें कभी भी वो दिक्कत ना हो, तो एटलीस्ट 10 साल तक तो लोग उस DIY tower को अपने घर पे बनाते रह सकते हैं अगले आने वाले टाइम में 10 सालों तक। तो वो तो कोशिश जारी है, बट गारंटी किसी चीज़ की ली नहीं जा सकती, क्योंकि मैं खुद तो बना नहीं रहा हूँ कि मैं आपको गारंटी दे दूं कि भाई मेरे दुकान पे जो फैक्ट्री चल रही है 10 साल तक तो मैं इसे चलाऊंगा ही चलाऊंगा, तो यहाँ पर स्पीकर ड्राइवर बनेंगे बनेंगे। तो फैक्ट्री <laughs> तो जो मैंने हाईफाई वाली स्पीकर्स की बात लेके आया, वो क्यों लेके आया कि वहाँ पर जो कंपनी, जो ब्रांड्स जो चीज़ें बना रहे होते हैं, वो जो महारत हासिल होती है उनकी, वो जो अचीव कर चुके होते हैं अपने प्रोडक्ट्स में, उनका वो product full and final finished जो प्रोडक्ट होता है भाई वो महंगा आता है, लाखों रुपए में आता है। उसके पीछे की पूरी कहानी वही है कि वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पूरा टाइम लगा करके कोई किसी चीज़ को बहुत ही, मतलब कैसे उसको मैं समझाऊं कि उसको पैशनेट जो होता है ना आदमी साउंड के लिए, जो जिसका एकदम जुनून होता है कि भाई मुझको तो यार साउंड की जो क्वालिटी की जो एक्सट्रीम सीमा है उस तक जाना है। तो आपको मैं एक चीज़ बताता हूं कि वो जो सीमा है ना, वो सीमा एक घर के अंदर ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से 60-70 लाख रुपए का सेटअप भी लगाने के बाद भी वो सीमा खत्म नहीं होती है, उसके ऊपर भी गुंजाइश होती है। पूरा रूम अगर सिर्फ एक म्यूजिक रूम बनाया हुआ है, उसमें सिर्फ दो स्पीकर और एम्पलीफायर्स का जो पूरा सेट होता है उसके बारे में बात कर रहा हूं मैं, होम थिएटर के बारे में बात नहीं कर रहा हूं। वो 60-70 लाख बोल रहा हूं, इससे ऊपर भी जाता है। एक मोटा मोटा अगर मैं आपको बताऊं तो उससे ऊपर भी चीजें हैं। तो लिमिट नहीं है इस चीज की, जो पैशन है साउंड के पीछे इसकी कोई लिमिट नहीं है। तो हमारा अभी जो हमारा DIY tower है ना, वो सिर्फ एक पहला कदम है।
आप समझो उस बात को कि हम सभी लोग हाईफाई की दुनिया में एक पहला स्टेप रखने जा रहे हैं। तो उसके बाद कुछ लोग हो सकता है उससे और बेहतर की उनको ये हो कि यार इससे बेहतर क्या हो सकता है, क्योंकि मैं आज तक सेटिस्फाइड नहीं हूँ। आज तक मैंने इतने सारे प्रोडक्ट सुन लिए, इतना सब कुछ सुन लिया, मुझे ऐसा लगता है कि मैं को कभी इस वाले स्पीकर पे वो वाला गाना सुन लूँ, उस वाले स्पीकर पे वो वाला गाना सुन लूँ। सबका अलग-अलग अपना जॉनर है, मतलब कुछ कुछ स्पीकर्स पे कुछ ही तरीके के गाने अच्छे लगते हैं, कुछ स्पीकर्स पे कुछ ही तरीके के गाने, मतलब बहुत सारी चीज़ें होती हैं। वो फ्यूचर में हम जा कर के उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। अब भी यहाँ पर ये सब बताने के पीछे ये रीज़न है कि हमारा DIY tower बन जाने का ये मतलब नहीं होता है कि वो बन गया तो अब दुनिया खत्म हो गई, दी बेस्ट चीज़ हमको मिल चुकी है ना। ये तो पहला कदम हमने रखा है, इसके बाद बहुत बड़ी दुनिया बाकी है जहां पर कि आगे आने वाले टाइम में मे बी पॉसिबल कि कोई उस दुनिया में भी जाए। बहुत सारे लोग, मैं आप लोग को ये क्यों बोल रहा हूँ मैं आपको अब बताता हूँ, इसके आगे का मेरा जो पॉइंटर है वो इसी टॉपिक पे है। मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, जब ये DIY tower का मैंने ये प्लान डाला था अपने चैनल पे, तो वहाँ से उन्होंने मेरा वीडियो देखा होगा, वो बाहर से हैं, इंडिया से नहीं हैं। उन्होंने बड़ा इंटरेस्ट शो किया और वो मुझसे कनेक्ट हुए और उनसे मेरी बातचीत चल रही है। तो उनका भी पैशन पूरा इसी तरीके से है जिस तरीके से मेरा, आपका, हम सबका जो पैशन है ना कि वो DIY की दुनिया में पहला कदम रखना, फिर वो एक ऐसा टावर या कोई भी स्पीकर बिल्ड करना जो कि हमारे उस सेटिस्फेक्शन को फुलफिल कर सके जो हमको चाहिए, साउंड, क्लीन साउंड, बढ़िया साउंड। उनका भी शुरुआती दौर में उनका भी वो पैशन रहा था। अब वो उस हाई फाई की जो मैं बात कर रहा था अभी थोड़ी देर पहले, जो कि लाखों रुपए में आते हैं सिस्टम्स, वो उस हाई फाई जोन में एंट्री ले चुके हैं और वो वहाँ पर उस तरीके के साउंड सिस्टम्स को सुनते हैं और वो उन मेरी बात चल रही है उनसे, मे बी पॉसिबल कि मैं उनसे भी वीडियो कॉल के थ्रू कनेक्ट करूं, तो वहाँ पर हमें वो जर्नी पता चलेगी, जो कि जर्नी की जो हम लोग बोलते हैं ना कि हम पैसे सेव करेंगे, पैसे सेव करके एक बहुत क्वालिटी सिस्टम खरीदेंगे। बहुत सारे लोग पैशनेट होते हैं साउंड को लेकर के, तो उन्हीं में से वो भी एक हैं। तो मेरी कोशिश जारी है, तो उनसे हमको ये चीज़ का एक बहुत बड़ा आइडिया मिल सकता है कि आखिर क्या सीमा है <laughs> इस इन सब चीज़ों की। तो खैर वो तो हम उन लोग से आगे बात कर ही लेंगे। इस वीडियो में ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ दिमाग में जो चल रही थी मेरे, वो यही थी कि यहाँ पर जब हम पूरा एक बना करके टावर किसी को जब सेल करने की प्लान करते हैं तो वहाँ पर उतना आसान नहीं होता जितना आसान हमें वो लगता है कि वो देख करके ऐसा फील आता है कि हाँ यार ये सब तो यहाँ से सामान मंगा ही लेंगे, तो मंगा करके भाई चलो हमें बना करके भी आप ही दे दो, तो वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो वहाँ पर वो चीज़ों को करना, लेकिन मुश्किल का मतलब ये नहीं होता कि नामुमकिन है। <laughs> भैया चांद पर भी हम चले गए हैं तो ये तो <laughs> DIY tower ही है, ये तो कोई इतनी रॉकेट साइंस की चीज़ है नहीं, तो इसको अचीव किया जा सकता है, ये तो मैं आप लोगों को बोल सकता हूँ। बट वही है कि थोड़ा सोचना पड़ेगा कुछ। अब इस टॉपिक पे भी आप लोग के क्या विचार जाते हैं, आप लोग में से भी कुछ लोग फाइनेंस वाले होंगे, कुछ वकील होंगे, कुछ डॉक्टर होंगे, <laughs> कुछ भी किसी का कोई बिजनेसमैन होगा, तो आप लोग की ज़्यादा इम्पोर्टेंट है यहाँ पर राय कि आप लोग मुझे बताएं, नीचे कमेंट करें, इंस्टाग्राम पे जुड़ें, जिससे कि हमें इस चीज़ का भी तोड़ मिल जाए। इस चीज़ में मैं कोई बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं कोई बिजनेसमैन नहीं हूँ, तो उस हिसाब से अगर आप लोग का सपोर्ट इसमें मिलेगा तो कोशिश ये रहेगी कि हम लोग मिलजुल करके, क्योंकि ये हमारा DIY tower है, तो यहाँ पर ये सब चीज़ों में भी कुछ हमारा वाला सीन हो जाए तो वो हम सभी के लिए, पूरे भारत विदेश में जितने भी लोग हैं उन सभी के लिए बहुत आसान हो जाएंगी चीज़ें। तो अब मुझे लगता है कि इस वीडियो में मैंने ये टॉपिक को तो कवर कर लिया है कि इसको हम बेचेंगे तो कैसे, तो उसके ऊपर वो कैसे पे क्वेश्चन मार्क तो अभी भी है कि बेचेंगे तो कैसे। <laughs> तो अभी फ़िलहाल मैं आप लोग से आज्ञा लेना चाहूँगा, और यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आ गया हो तो भैया नीचे लगे लाइक के बटन को ज़रूर से ज़रूर दबा दीजिएगा, और यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हाँ भैया, जाते जाते एक बात सुन लो, ये जो अगला संडे आ रहा है ना, उस संडे को सुबह नौ बजे वीडियो देखना ना भूलना। क्यों? क्योंकि वहां पर बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आने वाली है। मैं कुछ भी डिस्क्लोज नहीं करूंगा, और इंतज़ार कीजिए और देखिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को जो चीज़ आप देखोगे वो देख करके कैसा महसूस हुआ, क्या फील किया आप लोगों ने। बहरहाल <laughs> मैं बहुत खुश हूँ उस वीडियो को लेकर के, क्योंकि उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें हैं, जब वीडियो देखेंगे आप खुद ही समझ जाएंगे। तो फिलहाल मैं आप लोग से आगे लेना चाहूँगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।